नमस्कार दोस्तों, plantparent चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं दीपा और आप सभी का स्वागत करती हूँ plantparent चैनल में। और आज की वीडियो दोस्तों मेरी होने वाली है jadeplant के ऊपर और jadeplant की topiary किस तरह बना सकते हैं हम आ, इसके बारे में हम आज बात करेंगे। तो दोस्तों ये है मेरी jade plants. मेरे पास तीन पॉट्स में लगी हुई jade plants है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। एक की मैंने पहले से ही topiary बना के रखी हुई है। ये वाली जो हार्ट शेप में मैंने बनाई हुई है, इसको लगभग वन ईयर हो चुका है इस topiary को बनाते हुए। तो इस topiary को मैंने कैसे बनाया है ये आप मेरे लिंक में जाके चेक कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे दूंगी। तो दोस्तों आज मैं इस आ, की जो topiary है, ये तो topiary बन चुकी है, आ, तो इसे मैं थोड़े से प्रूनिंग करूंगी। और बाकी दो jade plants जो ये दोनों हैं इसकी आज मैं देखती हूँ कि किस तरह से क्या topiary में हम इसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों jade bonsai को बनाना बहुत ही इजी है और, और jade bonsai जो होती है वो बहुत प्यारी लगती है, बहुत अच्छी लगती है। और jadeplant एक ऐसा plant है जिसकी हम बहुत इजीली topiary बना सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और प्लीज़ मेरी वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए दोस्तों। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। तो दोस्तों ये जो jadeplant है आप देख सकते हैं, मेरे पास दो वैरायटी की jadeplant मैंने यहाँ पे लगाई हुई है। ये कटिंग से मैंने ग्रो की थी, तो आप देख सकते हैं इसमें ये दो वैरायटी की, एक बिगर लीव्स वाली ये jadeplant है, बड़ी साइज़ की jadeplant है और ये छोटी साइज़ की jadeplant है। तो दो तरीके के jadeplant इसी गमले में एक ही पॉट में मैंने लगाई हुई है। तो इसी से हम कुछ topiary के बारे में सोचते हैं। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों ये वाली जो हार्ट शेप topiary है ये तो बहुत प्यारी बन चुकी है, आप देख सकते हैं इसको आ, मैं आ, अच्छी तरह से बना पाई हूँ और आ, बस इसकी थोड़ी सी प्रूनिंग करनी है। इसको लगभग वन ईयर हो चुका है बनाते हुए और अभी भी इस, ये इतनी घनी नहीं हुई है, हालांकि इसको और टाइम की ज़रूरत है इसे प्रॉपर शेप में लाने के लिए। तो चलिए दोस्तों इसकी हम थोड़ी सी प्रूनिंग कर लेते हैं ताकि इसकी जो ग्रोथ है वो एनहेंस हो जाए और जल्दी से ये topiary बहुत ही एक ब्रांचेस इनमें आ जाए और ये बुशी हो जाए। तो इसके लिए हम ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे, बस ऊपर ही ऊपर ही जो लीव्स है, जो एक्स्ट्रा लीव्स है उसे हम प्रून करते रहेंगे, कट करते रहेंगे। तो इस तरह से ये एक्स्ट्रा लीव्स थी तो मैंने कट कर लिए इस तरह। तो इसमें ज़्यादा हमें काम नहीं करनी पड़ेगी, बस हमें इन एक्स्ट्रा लीव्स को काट लेना है। इस तरह से हम काट लेते हैं। तो दोस्तों topiary बनाने के लिए सबसे पहले हमें ये चीज़ का ख्याल रखना है कि आपकी जो jadeplant है वो किस शेप में हुई हुई हो। अगर ये शेप आपको ट्री जैसे लग रही है तो आप ट्री bonsai बना सकते हैं, अगर और अगर आपको ये किस शेप में दिखती है उसी शेप में आप इसकी जो topiary है, जो लुक है वो आप क्रिएट कर सकते हैं। तो फ़िलहाल मेरी ये जो plant है ये थोड़ी सी पिकॉक या मोर की तरह इसको मैं शेप में ला सकती हूँ, ऐसा मुझे लग रहा है। हालांकि ये बहुत ही छोटा है, इनमें ज़्यादा लीव्स भी नहीं है, ज़्यादा ब्रांचेस भी नहीं आई है। इसे मैंने कटिंग से ग्रो किया हुआ है, बट फिर भी देखते हैं। चलो दोस्तों, इसको मैं एक पिकॉक का लुक देने की कोशिश करती हूँ। तो सबसे पहले इसके लिए हम लेंगे इस तरह की थिन वायर। कुछ भी आप वायर ले सकते हैं जो इजीली बेंड हो जाए, और आप इस वायर को काटते समय अपने हाथों का ध्यान रखिएगा दोस्तों। और इस तरह से हम वायर ले लेंगे और वायर को इस तरह इंसर्ट कर लेंगे और इसे एक शेप दे देंगे। इस तरह का ये वाली शेप हम मुंह का जो शेप है इस तरह दे देंगे और ये मुंह का शेप मैं इस तरह से इसे रख देती हूँ। और दोस्तों इसे हम आ, किसी भी रस्सी से टाई कर लेंगे। हालांकि यहाँ मैंने जूट की रस्सी ली है, तो आप चाहे तो इसी तरह की जूट वाली आप रस्सी ले सकते हैं। तो इस तरह से मैं सारे बांध लेती हूँ और इसे एक जो मुंह का शेप है, गले का शेप है, इसे मैं इस तरह दे देती हूँ और थोड़ा बेंड कर लेती हूँ इसे इस तरह। तो दोस्तों अभी गले का शेप हो चुका है। अभी हमें बॉडी बनानी है पिकॉक की। इसके लिए भी हम ये से वाली वायर और ले लेंगे, इसे इस तरह इंसर्ट कर लेंगे और इसकी जो बॉडी है इसे हम चारों ओर से बांध देंगे ताकि ये पिकॉक की जो फेदर है, जो बॉडी है, उस तरह ये लगे। उतनी मुश्किल नहीं है दोस्तों इस topiary को बनाना। तो आप तो हम इसे चारों ओर से बांध लेते हैं इस तरह रस्सी की मदद से। तो दोस्तों हमारी पिकॉक topiary वाली jade की ये लुक आई है और ये ये बहुत ही अभी छोटी है, इसको बहुत टाइम लगेगा अच्छा शेप में इसको लाने के लिए। तो देखते हैं दोस्तों इसे कितने दिन में हम शेप में ला सकते हैं अच्छी तरह से। इसकी वीडियो, इसके ऊपर वीडियो में अपडेट देती रहूँगी आप सभी को। तो ये इस तरह से बन चुकी है, इस तरह मैंने बांध ली है और कुछ कुछ तो ये पिकॉक जैसी अभी लग भी रही है। तो आपको कैसा लग रहा है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और अभी नेक्स्ट topiary जो हम देंगे वो हमें ये वाली plant को देखना है कि ये किस तरह की शेप में बनी हुई है। तो अभी मुझे मुझे इसकी शेप देख के तो बस कुछ भी इसमें शेप नहीं है, ये बस ट्री का ही शेप हो सकती है। तो इसे मैं ट्री के आकार में bonsai बनाऊंगी। तो इसकी जो स्टेम्स है वो काफ़ी मजबूत है अभी से ही। ये plant मेरे पास लगभग दो ढाई साल से है और इसकी जो स्टेम्स है वो काफ़ी अभी मजबूत हो चुके हैं। तो इसे मैं ट्री का ही शेप दूंगी। तो ट्री का शेप देने के लिए मुझे ज़्यादा ब्रांचेस की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ज़्यादा ब्रांचेस अगर मैं रखूँगी तो ये बुशी नहीं बनेंगी और हमें topiary में बुशी लीव्स वाली चाहिए होती है। तो इस तरह से मैं सारे इनके स्टेम्स को काट लेती हूँ, ब्रांचेस को।
तो आप देखिए मैं यहाँ पे इस plant में ज़्यादा कुछ नहीं रखूँगी, सिर्फ दो तीन ब्रांचेस रखूँगी और उसमें थोड़े से लीव्स रख दूँगी। इस तरह से मैं सारे ब्रांचेस को कट कर लूँगी और इसकी भी अपडेट मैं देती रहूँगी दोस्तों कि ये किस तरह plant में कन्वर्ट होती है, किस तरह की topiary कन्वर्ट होती है, मैं आपको मेरी अपडेट में दूंगी। तो फ़िलहाल के लिए अभी इस तरह से मैंने इसको ट्री का शेप दे के रखा हुआ है। ये आप देखिए इसमें से ये ग्रो होना स्टार्ट होगा, ये चारों ओर से इनकी लीव्स आ, आना स्टार्ट होगा कुछ दिनों में। तो दोस्तों अभी ये जो कटे हुए ब्रांचेस है इसका हम क्या करेंगे, तो इसे भी हम एक और topiary बनाने के लिए रख देते हैं। इसे भी हम एक और topiary में यूज़ करेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करनी है, हमें एक पॉट लेनी है और उस पॉट के साइड साइड में हम इसकी जो ब्रांचेस है कटे हुए इन्हें हम लगा देंगे। चारों ओर इस तरफ कोने कोने में हम चारों ओर सर्कल करके इसकी जो ब्रांचेस है इसे लगा देंगे। और ये जो topiary है ये बॉल के शेप में आएगी। तो ये वाले हम चारों ओर कोने कोने की तरफ इसके जो ब्रांचेस है कटे हुए इसे हम इस तरह लगा लेते, चारों ओर से हम इसे फिल कर लेते, बस बीच का वाला जो हिस्सा है उसे हम खाली रख देंगे। आ, तो आप देखते रहिए दोस्तों, इस तरह से इसका इसका जो पूरा सर्कल एरिया है इसे हम कॉर्नर्स की तरफ से इसे इस तरह से हम लगा देंगे और बीच वाला जो हिस्सा है उसे हम खाली रख देंगे। तो दोस्तों मैंने इस तरह से पूरा सर्कल जो है कवर कर लिया है कोने कोने की तरफ लगा के। ये मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि इस ये भी एक बहुत ही बॉल शेप में topiary बनेगी। बस हमें बाद में क्या करना होगा, इसमें से कुछ भी एक आ, हमें आ, मिट्टी का पॉट है, कुछ इस तरह की मिट्टी की पॉट हम बीच में रख देंगे और बीच में रखने के बाद हम ये जो लीव्स जब बड़े हो जाएंगे तो उसे एक साथ टाई करके रख देंगे, तो ये बॉल का शेप बन जाएगा। और ये भी, ये वाला जो topiary का शेप है ये भी बहुत सुंदर है दोस्तों। तो आप मेरे चैनल में अपडेटेड रहिए, मैं आपको इसकी भी अपडेट दूंगी कि मैं किस तरह इसकी एक और topiary बना के दिखाऊंगी। तो दोस्तों ये थी मेरी jadeplant की topiary की वीडियो। I hope कि आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो please like share and subscribe my channel और मेरे वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं आप लोगों से मेरी अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and keep gardening. Thank you.